हलो दोस्तों कैसे हुआ आप लोग आज है संडे और आपको पता है कि हर संडे को मैं एक वीडियो लाता हूँ जिसमें आप जितने भी वीडियो पर कॉमेंट किये हुए रते हैं वो सारे कॉमेंट्स का रिप्लाइ में करता हूँ तो आज के इस वीडियो में मैंने आपके बहुत सारे कॉमेंट्स लिया जो की बहुत important कॉमेंट्स है उसका reply करने वाला हूँ तो आपके भी कॉमेंट्स होंगे अगर आपने कॉमेंट्स के होंगे या मुझसे कुछ पूछे होंगे तो तो चलिए आज का वीडियो स्टार करत करता हूँ कि अगर आप इस चैनले पे नय हैं, ऑलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो इस चैनलों को अभी सब्सक्राइब कर ले क्योंकि भी कॉमेंट्स आते हैं वो सारे कॉमेंट्स के रिप्लाइ में कॉमेंट बॉक्स में ही कर देता हूं पर आपके कुछ ऐसे भी कॉमेंट्स है जो कि बहुत अभी तक पूरा नहीं हुआ है तो प्लीज वीडियो को लाइक आप लोग जरूर कर दिया किजिएगा उसके बाद दोस्तों यहां पर नेक्स्ट कोमेंट है साहिल खान का तरफ से आधि भाई सिर्फ 15 दिन बच्चा हुआ है जैनवरी के लिए आपके चैनल का जैनवरी के बा आपको पत्ता होगा कि एक साल के अंदर में 4000 गंटे का वाज्टाइम और 1000 सब्सक्राइबर होना बहुत जरूरी है चैनल मोनेटाइजेशन करणवाने के लिए तो मेरे एक साल कंप्लीट होने वाले है जिसमें से मेरे जो सब्सक्राइबर से वो तो कंप्लीट हो चुके हैं आगे से काउंट वो करते जाएगा यानि के 365 दिन का लाश्ट वाले जो वाल्टाइम में सिर्फ यूटूब वही काउंट करता है तो देखते हैं अगर उससे पहले रिव्यू में चला जाता है तो अच्छा है और अगर नहीं होता है तो वीडियो को लाश्ट तक देखिए कर सकते हैं तो बहुत जल्दी वह वीडियो आने वाला है सो वेट करते रही है उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कोमेट है यहां पर इंजेनियस पवन अरे ब्लोगर के अंदर भी हम कस्टम डोमेन एड़ कर सकते हैं और एक ब्रांड वेवसाइट बना सकते हैं तो बिलकुल अगर आप नए हैं तो ब्लोगर से स्टार्ट कर सकते हैं और जब आपका अर्निंग हो जब वह बिजनेस बड़ा हो जाए तो आप उसे वर्डप्रेस पर सिफ्ट कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहां पर नेक्स्ट कमेंट है फ्री इस्टेटर्स के तरफ से आप कौनसा यारा का मिभा यूज कर र्हा है और ये विडियो किस कैमरा से सूट किया है तो मेरा जो जो कैमरा न का का 800d है और यहह मत्रबफ कि 65,000 में मिलता है और ऐसे मार्केट में अगर आप जाकर लेते हो तो दो-4,000 रूपे कंमे ही आपको मिल जाता है तो मेरे पास यहीम एक है दो साल से और मैं ही यही कैमरा से यूज करता हूं उसके बाद दोस्तों यहां पर नेक्स्ट कोमेंट है डिजिटल सेवा पोर्टल के तरफ से भाई मैं चैनल 30 दिनों के लिए से मेरा अकाउंट 30 दिनों के लिए सस्पेंड हुआ था मैंने वेट एंट किया 30 दिन तक लेकिन अभी तक मेरा अकाउंट एक्टिव नहीं हुआ तो मैं आपको बता दूग है कभी कभी क्या होता है छहां के गोगल Dynasty आपको मेल करता है कि आपका Adsense account suspend हो गया पर कुछ लोग विया समझते हैं कि मेरा पहला बार suspend हुआ है तो इसके लिए 30 दिनों के लिए हुआ होगा तो ऐसा नहीं है पहले आप email चेक कर लिजे कि 30 दिनों के लिए ही वहाँ पर लिखा हुआ है या नहीं अगर यहाँ रिखा हुआ है कि 30 दिनों के लिए ही सस्पेंट किया गया है और फिर भी ओपन अभी तक नहीं किया गया है तो आप Adsense को help वाले जो होते feedback में आप जाकर email कीजिए कि आपका 30 दिन तक हो चुका है पर आपका Adsense account अभी तक वापस नहीं मिला है तो वहाँ से जरूर आपको 24 गंटे या अन्दर में reply आ जाएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्ट कमेंट है मलिक कुस्तोड के तरफ से भाई मेरा भी Amazon affiliate account close हो गया है आपने जो बताया गलतिया मतलब वह सारे गलतिया थी इसके बाड़े में जानकारी नहीं था जिसके वज़र से मेरा account बंद किया गया है और जो पैसे है क्या वह मुझे मिलेगा reply करना 10 product जो है मैंने sell किया था तो नहीं अगर आपका Adsense sorry अगर आपका Amazon affiliate account suspend कर दिया गया है तो उसमें जितने भी पैसे वह पैसे आपको नहीं मिलेंगे वह पैसे कोई भी account होता है Adsense account या Amazon का affiliate account या कोई भी अगर वह बंद कर दिया जाता है तो उसमें जो पैसे होते आप पैसे आपको नहीं मिलते हैं jo मैं आपको बता दू कि अगर suspend हो गया तो कोई बात नहीं है बंद हो गया तो आप फीर से जो आसे सो चालू कर सकते हैं फीर सेक नय आकाउंट बना लीजिए लिगन सबसे पहले कोई भी चीज अगर बंद होता है तो उससे गलतिया के बाड़े में आप लोग जरूर पता कर लिजिएगा नहीं तो क्या होगा कि जितना बार बनाएंगे उतना बार बंद कर दिया जागा तो गलती आप बता कर लिजिए जब गलती आज समझ में आ जाए तो फिर आप इन नय अकाउंट बना कर अच्छे से उसे चला सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट कोमेंट है विसाल देवगन के तरफ से भाई मेरा टिक टॉक वीडियो से बहुत अच्छी अर्निंग होती थी बट अभी मेरा मोनिटाइजेशन डिसेवल हो गया है क्या करूं बताओ तो मैंने इस पर एक वीडियो बना रखा है अ अच्छा अर्निंग भी इस्टार्ट हो जाता है पर जब भी यूटूब के नजर में आ जाएगा कि आपका जो चैनल है वो टिक टॉक के रिलेटेट है उसे ऐसा वीडियो डालने जो आपके बनाए हुए वीडियो नहीं है तो वो आपके चैनल को जो एसो डिसेवल कर अच्छा गया तो इसलिए मैं हमें सासे बोलता हुइं टिक टॉक वाके चैनल आप गडू कर लेंगे सब कुछ कर लेंगे पर अर्णिंग नहीं कर पाएंगे और अनिग भी कर पाएंगे तो उतना ही दिर तक और निंग कर पाएंगे जितना दिर तक यूटूब के नजर मे आप नहीं आते हैं और नजर में आएंगे तो वो आपका एड्सिंस अकाउंट डिसेबल कर देगा उसके बाद दोस्तों यहां पर नेक्स्ट कॉमेंट है अमन जैमन बहुत अच्छा नाम है भाई थैंक्यों गॉड बलेस यू आप बहुत आगे जाओगे लव यू टू तो सो मज भाई ऐसी सपोर्ट आप करते रहें और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया किजिएगा उसके बाद दोस्तों यहां पर नेक्स्ट कोमेंट है अपना नेचर के तरफ से यह बोल दे क्या एक एड्सिंस से ब्लॉग और यूटूब दोनों मोनेटाइज होगा तो नहीं कि आप क्या कीजिए कि वेबसाइट का अलग एडसिंस अकाउंट रखें यूटूब का अलग एडसिंस अकूंट रखें यह मैं इसलिए वोल रहा हूं कि क्या होता है ना कि मालербर्य जहीं किसी एक रिजन के वज़ासे एडसिंस अकौंट सस्पेंट हो जाता है तो आप दो जाच्च निव्ज क्या यूटूमें तीकटुक के वीडियो में एंसीन शिक लगाका और माइंड लगाकर वीडियो जर बनाकर अपलोड करे और वीयूस भी मौनिट्राइज वी करेंगे एंसीम का फ्री म्यूजिक होता है वो लगाएंगे और थोड़ा माइंड यूज करेंगे जैसे कि लोगों हटा देंगे या कुछ चेंज़ेज कर देंगे उसके बाद वीडियो पे अपलोड करेंगे तो क्या मोनिटाइज होगा मैं आपको बता दो कि मोनिटाइज अ चैनल पर यूटूब को पता नहीं चलेगा कि वो टिक टो का वीडियों है पर पता चल जाता है क्योंकि उसका एक कॉंटेंट आइडी होता है जैसे कि प्लेश्टोर पर आप चले जाना प्लेश्टोर पर आपको बहुत सारे चैनल का यह मिल जाएगा क्या बोलते हैं एप म होता है वह यूटूब पर आपको नहीं मिलता है क्योंकि उसमें म्यूजिक यूज होते हैं जो कि यूटूब बोलता है कि म्यूजिक यूज नहीं कर सकते हैं तो इसलिए कॉमेडी नाइट विट कपिल जो है वह फुल एपिसोड नहीं आता है यूटूब पर वह आता है तो डिलीट कर देता है नहीं तो इसी के रिजन के वजह से आपका मोनेटाइजेशन डिसेबल कर देता है तो ऐसा गलती आप कभी भी मत करना उसके बाद दोस्तों यहां पर नेक्ट कमेटे भी के टिफ्स यह बोलते हैं लेकिन क्या इसमें एडसेंस डिसेबल होने का खत्रा ह साफला यह बोले थे वह मतलब कि नेया साल का सिर्प्ट उसके बाद और नेक्ट कमेंटे कुडवर राना के तरफ से मेरा तो हो गया भाई मोटेटिजेशन चाप्स्क्रीपर है तो भाई कैसे हो सकता है 100 subscribers में कोई भी चैनल मोनेटाइज नहीं होता है तो प्लीज किसी भी लोगों को उल्लू मत बनाओ छोटे छोटे जितने भी subscribers है वो लोग थोड़ा इधर उधर भटक जाते हैं तो गलत information कभी भी किसी को मत दिया करो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर next comment है समीर खान नाइस वीडियो भाई कल मैंने domain buy किया था अब hosting कहां से buy करू और wordpress कैसे install करू तो मैं आपको बता दू कि आपने domain buy कर लिया hosting आप reseller club से buy कर सकते हैं मैं link आपको नीचे description में दे दूँगा wordpress कैसे install करना है hosting को domain से connect कैसे करना है यह सब पर मैं already वीडियो बना चुका हूँ उसका भी link आपको नीचे description में मिल जागा आप मेरे channel पर चले जाए channel पर जाने का बाद playlist में चले जाए playlist में आपको एक playlist मिलेगा wordpress पर website कैसे बनाए वहाँ पर जाकर आप जो आपके जितने भी important videos है wordpress के related website making में वो सब वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा वहाँ से देखकर आप बहुत आसानी से आप एक website बना सकते हैं उसके बाद दोस्तों next comment है यहाँ पर अबरल गिल sir अगर मैं pop-up ads लगा दू तो क्या pop-up ads लग जाएंगे तो यह बोलना है थे wishing script पर wishing script जो मैंने बताया था नया साल वाला उस पर यह comment किये थे तो मैं आपको बढ़ा तो कि हाँ लग जाएगा वहाँ पर किसी भी तरह का advertisement का ad code लगा कर आप वहाँ से अर्निंग कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पार नेक्ट कॉमेंट है multiverse studio very very helpful वीडियो थैंक यू सर थैंक यू सो मच ऐसे ही आप लोग support करते रहे है वीडियो पर लाइक करके तो यही कुछ comment थे जो कि मैंने आपको इस वीडियो में reply कर दिया तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा comment करके जरूरू बताईएगा और आप लोग से एक छोटा सारी क्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो पर लाइक करना भोल जाते हैं और एक comment और पूछा गया था जो कि comments मैंने वार्से पर आता कि भाई तुमने जो हैसो कितना earning अभी तक wishing script से किये हो कितना पैसे अभी तक जो हैसो कमाए हो तो यह बता दना और comment में comment वाले वीडियो में यह ले लेना क्योंकि उस पर मैं बहुत इने भाइरिक ट्रैफिक ले रहा था actually मैं किसी और को दे रहा था पैसे और बोल रहा तो ट्रैफिक दे और वह पता नहीं कहाँ कहां से मुझे गलट ट्रैफिक दे रहा था VPN से कहीं कहीं से जिसके वज़े से मेरा सस्क्रेंट हो गया है तो आप जो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताएगा और आप लोग वीडियो पर लाइक करना भोल जाते हैं आप लोग से छोटा सारी क्वेस्टि के बहुत में इनसे वीडियो बनाता हूँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिए आप लोग वीडियो को लाइक करना भोल जाते हैं और जो हेटर्स है उनको वीडियो पर आकर डिसलाइक की करना है तो वो लोग कर देते हैं तो आपसे रिक्वेश्ट है कि वीडियो पर लाइक कर दिजिए तो वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बाताईएगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजिए मिलता है एक और नेक्स वीडियो के साथ तब दर के लिए ख्याले कि अपना गुडबाई टेक क्यार